सके MG Mark के नजदी की होटल ले क्योंकि आपको कही भी आने जाने के लिए ये एक सेंटर पॉइंट की तरह काम करता है फिर वो डेली ब्रेक्विस्ट करना हो या लोकल साइट सीन या फिर गैंग टोक से आगे नौथ इस्ट या साउथ सिक्किम जाना हो आपको छोटी से छोटी चीजों के लिए यहां आना ही पड़ेगा अगर MG Mark के उपर वाले होटल महेंगे हो तो Google Maps का यूज करके ये जरूर पता कर ले कि आपके होटल से MG Mark कितने वॉकिंग डिस्टिंस पे है और तभी होटल बुक करें ये हिल स्टेशन है यहां इन अपन डाउन स्टेश में चलना काफी मुश्किल हो जाएगा और आपको टैक्सी का डेली फेर काफी महेंगा पड़ेगा MG रोड से दो तीन व्यूपॉइंट्स तो बिल्कुल वॉकिंग डिस्टिंस में ही है तो होटल सोच समझ कर ले सुभा के साथ बचते बचते कुछ सुविनियर शॉप्स ओपन होने लगी मैंने अपने लिए कुछ फिश मैगनेट्स यहां से लिए बाकी सभी के प्राइस मुझे थोड़े हाई ही लगे जैसा की हर हिल स्टेशन में होता है ट्रैवल एजनसी के ओपन होने से पहले ठंडी वादियों में चाय की एक चुसकी लेते समय एक जबरदस्त नजारा देखता है